ओम शांति। बहुत सुंदर लोग कहते हैं, खाली हाथ आया जगत में, खाली हाथ जाएगा। कभी-कभी मैं सोचती हूँ कि अगर हम खाली हाथ आए थे और खाली हाथ ही जाने वाले हैं तो इतना बड़ा जीवन क्यों? क्या हाथ को धोते रहने के लिए? कोरोना काल हमेशा नहीं था जो हाथ धोने के लिए बोलता रहे। तो जीवन का क्या रहस्य है? क्या हम सभी वाकई खाली हाथ आते हैं और जब जाएंगे खाली हाथ ही जाएंगे? मन कहता है, विवेक कहता है कि ऐसा नहीं है। हम सभी खाली हाथ भी नहीं आते हैं, हम सभी अपने अपने ढंग से हाथ भर के आते हैं, इसलिए सब अलग-अलग परिस्थितियों में जन्म लेते हैं। एक ही समय में, एक ही दिन में, एक ही ग्रह नक्षत्र के समय में भी एक बच्चा पैलेस में जन्म लेता है, राजप्रासाद में जन्म लेता है, तो दूसरा बच्चा कहीं झोपड़पट्टी में, छोटे से स्लम में जन्म लेता है। ऐसा क्यों है? एक व्यक्ति बहुत हेल्दी होता है तो दूसरा बहुत बीमार क्यों होता है? छोटे-छोटे बच्चे क्यों बीमार होते हैं जबकि अभी वो जन्म ही ले रहे होते हैं? किसी को अच्छा एजुकेशन मिलता है, किसी को एजुकेशन बिल्कुल नहीं मिलता है, ऐसा क्यों होता है? कोई बहुत धन दौलत कमा लेता है, कोई बिल्कुल भी नहीं कमा पाता है, ऐसा क्यों होता है? हर चीज़ में हम सोचते हैं ये सब क्यों हो रहा है। वास्तव में हम जो कुछ हाथ में भर के लेके आते हैं, इस दुनिया में हमें उस प्रकार से सब कुछ मिलता है। हम जब इस दुनिया में आए हैं, जो कुछ हमें मिला है वो हमें पूर्व जन्मों के कर्मों के हिसाब से मिल रहा है। लेकिन इस जन्म में भी हमें हाथ भरने के लिए हमेशा चांस मिलते हैं। ये हाथ भरता कैसे है, खाली कैसे होता है, इसमें पत्थर कंकर या हीरे अलग-अलग प्रकार से कैसे आते हैं? एक्चुअली हमारा सोच, हमारा कर्म हमें सब कुछ भरने के लिए, करने के लिए, अपने आप में भरपूर होने के लिए एक चांस देता है, एक मौका देता है। ये एक ज़रिया होता है, हमारा कर्म ही ज़रिया है जिससे हम अपने हाथ को भरते हैं।
तो ये ये सब कैसे चलता है, किस प्रकार से हम अपने जीवन में हाथ भरते हैं या अपने कर्मों को संजोते हैं, इसके इस मैकेनिज़्म को हम समझने की कोशिश करें। हम सभी जानते हैं इस संसार में कहा गया है, as you sow so shall you reap, जैसा करोगे वैसा भरोगे, कर्म का फल ज़रूर मिलेगा। Every action has equal and opposite reaction. जो भी हम कर्म करेंगे हमें हमारे कर्म का फल ज़रूर मिलेगा। हाँ, इंस्टेंट नहीं, इमीडिएटली नहीं, उसका एक बड़ा सुंदर लेखा जोखा रहता है। अलग अलग समय पे हमें अपने कर्मों का फल अलग अलग रीति से मिलता है, क्योंकि कर्म एक बीज की तरह है और वो बीज अलग अलग प्रकार से स्प्राउट होता है, अलग अलग प्रकार से फल देता है। इमीडिएटली, इंस्टेंटली नहीं। हाँ, कुछ कर्मों का फल हमें इमीडिएटली, इंस्टेंटली मिल जाता है, कुछ कर्मों का फल देरी से, और कुछ कर्मों का फल बहुत देरी से मिलता है, जो हमें इंस्टेंट दिखाई नहीं देते हैं। बहुत लोग सोचते हैं, आजकल के यंगस्टर्स मोस्टली कहते हैं, दीदी हमारे देखने में ऐसा आता है कि दुनिया में जो अच्छे काम करते हैं उन्हें बहुत सहना पड़ता है, उन्हें बहुत परेशानियां झेलनी पड़ती हैं, और जो लोग बुरे काम करते हैं उन्हें कोई परेशानी नहीं है। और वैसे भी कभी-कभी हम देखते हैं किसी कार्य को अगर हम सीधे रीति से करना चाहें तो बड़ा मुश्किल होता है, होता नहीं है, लेकिन थोड़ी उंगली टेढ़ी कर देते हैं तो काम अच्छा हो जाता है। माना अगर हम थोड़ा ट्रिकी होते हैं, थोड़ा भूल रास्ता ले लेते हैं, कुछ गलत शलत करते हैं तो काम आसानी से हो जाता है, जबकि अच्छी रीति से सोच के किया गया काम बड़ा मुश्किल होता है। ऐसा क्यों और कैसे होता है? वास्तव में यही कर्मों का मैकेनिज़्म है जिसे हमें समझने की ज़रूरत है। इसके लिए हमें समय का ज्ञान भी होना चाहिए और बहुत सारी चीज़ें इसमें काउंट करती हैं कि कर्म का सारा इम्पैक्ट किस प्रकार से चल रहा है। हम सभी जानते हैं, एटलीस्ट सुनते हैं कि ये कलयुग है और यहाँ बुराई का प्रवाह है, बुराई का प्रवाह है। जैसे आपने नदी को देखा होगा, नदी जब पूर्व पे होती है और उसमें बहुत ज़्यादा करंट होता है, तो अगर आपको नीचे जाना हो, डाउन स्ट्रीम में जाना हो तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है। थोड़े से अच्छे अगर आप तैराक तैराक हैं, स्विम अच्छा स्विमिंग करना जानते हैं, तो आप बस बस जल में जा कर के अपने बॉडी को स्थिर कर लीजिए, देखना जल का प्रभाव आपको बहुत दूर ले जाएगा। लेकिन अगर आपको करंट से विपरीत दिशा में जाना है, स्रोत के विपरीत दिशा में जाना है, तो क्या करना होगा? तो बहुत मुश्किल होता है, हाथ पांव बहुत मारने पड़ते हैं और बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। कई बार ऐसा होता है कि आप थक गए और थोड़ा सा एक सेकंड सांस लेने की कोशिश करते हैं, फिर नीचे आ जाते हैं, फिर स्ट्रगल करके आपको ऊपर जाना पड़ता है। वास्तव में ये जो समय है ये कली काल का चल रहा है, कलयुग का समय है, जिसमें बुराइयों का प्रभाव बहुत ज़्यादा है। यहाँ बुराई में बह जाना बट नेचुरल है, बहुत सहज है, आपको उसमें मेहनत नहीं करनी पड़ती है और ये स्रोत आपको बहुत नीचे ले जाता है। लेकिन अगर इस दुनिया में, इस सारे नेगेटिव एनवायरनमेंट में आप अच्छा बनना चाहते हैं, श्रेष्ठ जीवन जीना चाहते हैं, पुण्य का कार्य करना चाहते हैं, स्वच्छ जीवन बनाना चाहते हैं, ब्लेसिंग्स लेना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट की ज़रूरत होगी। आपको आपका एफर्ट दिखाई भी नहीं दे, ऐसा भी हो सकता है और सचमुच लग सकता है ये क्या इतनी मेहनत करनी पड़ रही है, लेकिन वहाँ तो सब कुछ बिना मेहनत का हो रहा है। पर हमेशा याद रखें, वो जो फ्लो आपको लेके जा रहा है बहुत दूर अच्छाई से, श्रेष्ठ प्राप्ति से दूर लेके जा रहा है। भले वो अभी दिखाई दे रहा है कि बड़ा आनंद है, लेकिन उसमें दुख बहुत ज़्यादा है। लेकिन ये जो जीवन है, हाँ, जिसमें हम ये सोच रहे हैं कि यहाँ डिफ़िकल्ट बहुत है, स्ट्रगल बहुत है, लेकिन ये स्ट्रगल और ये डिफ़िकल्टीज हमें कहीं ना कहीं बहुत ऊंचाई की ओर लेके जा रही है, बहुत बड़ी प्राप्ति। हम दुनिया के लिए एग्जाम्पल हो सकते हैं। हमारे, हमारा ये जो एफर्ट है केवल हमारे लिए नहीं, लेकिन दूसरों के लिए भी कहीं ना कहीं बहुत कल्याणकारी हो सकता है। अच्छाई अपने आप में एक ताकत है, एक शक्ति है, जिसके वाइब्रेशंस की भी सबको ज़रूरत है। जब कोई व्यक्ति बुराइयों के अगेंस्ट अच्छाई के लिए जीवन जीता है, स्ट्रगल करता है, उन सबसे उसकी पर्सनालिटी निखरने लगती है। कुछ ना कुछ अच्छा होता जा रहा है। हम उस समय नहीं समझ पाते हैं कि क्या तकलीफ़ें आ रही हैं, क्या परिस्थितियां हैं, कैसे क्या है, उन सब में उलझे हुए रहते हैं। लगता है कि ये क्या है, मैं अच्छाई के लिए इतना स्ट्रगल क्यों कर रहा हूँ। लेकिन ये स्ट्रगल हमें बहुत अच्छा बना देता है।
मैं इस चीज़ को इस प्रकार से लेती हूँ, अच्छा ठीक है, ये एक्सेप्टेड, कली काल है। और कई बार ऐसा भी हम जब इंट्रोस्पेक्ट करते हैं, अपने आप को देखते हैं, तो लगता है कि कुछ बुराइयों में मैं उलझ गया हूँ, मुझ पर भी बुराई का प्रभाव पड़ने लगा है, और लेकिन मैं अच्छा बनना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँ। मैं एक छोटी सी कहानी इसके लिए सुनाती हूँ आप सबको। जीवन में कभी ऐसा भी होता है कि इस प्रभाव में कहीं ना कहीं आप अच्छा भी बनना चाहते हैं और प्रभाव आपको नीचे भी लेके जा रहा होता है। इस स्ट्रगल में कभी-कभी आपको लगता है ये क्या हो गया, मैं तो अच्छा नहीं हूँ अभी, मुझे कोई पसंद नहीं कर रहा है, मुझे कोई प्यार नहीं कर रहा है और जीवन में अच्छा नहीं लग रहा है। घबराइए नहीं, तब जीवन के इन सारे ऑड्स को आप एक्सेप्ट करने लग जाएंगे, आपको अच्छा लगने लग जाएगा इस बात को सुन करके। ये कहानी है खज खजूरे की। आपने सुना होगा, एक सौ बालुआ उसको बोलते हैं उड़िया में, खज खजूरा होता है जिसके स्ट्रिंग्स होते हैं और उसके सौ जितने पाँव होते हैं चलता है, और उसका जो आ, आ, ये होता है, क्या कहते हैं, लोम जो होता है बहुत खुजली वाला होता है। अगर वो किसी को टच हो जाए तो बहुत उसको खुजली होने लग जाता है, तो लोग उससे बहुत घृणा करते हैं, नफरत करते हैं, अगर कहीं दिख जाए तो उसको बाहर फेंक के आते हैं। तो एक दिन उस बेचारे ने सोचा कि मुझे सब लोग इतनी नफरत क्यों करते हैं। भगवान से कहने लगा कि हे प्रभु, क्या ऐसा कुछ हो सकता है कि लोग मुझसे प्यार करने लग जाएं, मुझे भी सब प्यार से देखें, मुझे भी देख के सब खुश हों, मुझे कोई ऐसे नफरत नहीं करे, बाहर नहीं फेंके, मैं क्या करूं उसके लिए। बेचारा खजखजूरा सोचता रहा, सोचता रहा। सोचने के बाद वो भगवान को याद करता करता एकाग्र हो गया, कॉन्सेंट्रेट हो गया। और जैसे ही एकाग्र हुआ तो उसके ऊपर कोकुन बनने लग गया, और उस कोकुन के अंदर जब वो क्या कहें ग्रैप हो गया, फंस गया, लगा कि ये क्या हुआ, मुझे अब बाहर जाना है। और उस बाहर जाने के लिए देखा सब दरवाजे बंद, एक छोटा सा होल है जिसमें से उसको बाहर निकलना है। तो वो अंदर बहुत स्ट्रगल करता है, बहुत स्ट्रगल करता है, बहुत फड़फड़ाता है, बहुत फड़फड़ाता है। फाइनली उसमें से बाहर निकल के आता है। जब वो बाहर निकल के आता है तो क्या होता होगा बताइए, क्या बन के निकलता है? सुंदर सी तितली।
सुंदर सी तितली बन के निकल के आता है। और तितली, रंग बिरंगी तितली को देख करके हर कोई खुश होता है। हम इसे थोड़ा एनालाइज करते हैं। इस कहानी का एक और रूप भी है, एक और प्रकार से इस कहानी को सुनाते हैं लोग। वो ये कि जब वो कुकुन कोकुन में वो इंसेक्ट फड़फड़ा रहा है, बाहर निकल के लिए स्ट्रगल कर रहा है, तो वहाँ से एक राहगीर निकलते हैं और वो देखते हैं कि ये बेचारा कितना मुश्किल पा रहा है, कितना कष्ट पा रहा है। प्रकृति भी क्या वंडरफुल है, इतनी छोटी सी जान को इतना स्ट्रगल दे रहा है, इतना उसको मुश्किल दे रही है प्रकृति, तो मुझे इसकी मदद करनी चाहिए। तो उस व्यक्ति ने जाके कोकुन का मुंह थोड़ा बड़ा कर दिया, जो कि आसान हो जाए उस इंसेक्ट को बाहर निकलने के लिए। उस राहगीर को बड़ी शांति मिली कि मैं इसकी छटपटाहट को कम कर चुका हूँ, इसकी मुश्किलों को आसान कर चुका हूँ, अब बहुत अच्छा ये जो इंसेक्ट है वो फ्री हो गया है, बाहर निकल आया है। लेकिन फिर उसको लगा कि जिस इंसेक्ट की मैंने मदद की है वो कैसे क्या कर रहा है, ज़रा उसे देख तो लूँ। तो वो देखने के लिए एक मिनट वहाँ बैठा। उसे आश्चर्य लगा कि अब वो इंसेक्ट क्रीपर हो गया था, उड़ नहीं सकता था। और देखते ही देखते एक चिड़िया आई, उसे उठा के खा के चली गई। उसे बड़ा शौक लगा। तो उसने उसे उस मैकेनिज़्म को समझना शुरू किया, क्या हुआ, क्या होता है इसमें। तो उसने पाया कि जब ये इंसेक्ट अंदर फड़फड़ा रहा होता है, उसका ही सलाइवा उस बहुत ज़ोर से घूमने के कारण, स्ट्रगल होने के कारण पंख बनाता है, इसमें सुंदर सुंदर रंग बनते हैं। और उस स्ट्रगल के बाद जब वो बाहर निकलता है तो उसके पंख सुंदर रंगों से भरपूर हो गए होते हैं, जो सबके मन को मोह लेता है, आकर्षित करता है, अच्छा लगता है। सब उसे देख करके वाह वाह करते हैं, उसके पास बैठना पसंद करते हैं। लेकिन अगर वो उन मुश्किलातों से नहीं निकलता है, उस मेहनत को नहीं करता है, तो कहीं ना कहीं या तो खजखजूरा बना रह जाता है, लोग उसे नफ़रत करते रहते हैं, उसको मार देने की कोशिश करते हैं, फेंकने की कोशिश करते हैं, या अगर किसी और की मदद से मेहनत नहीं करता है तो वो क्रीपर इंसेक्ट बन जाता है जिसको चिड़िया खा जाती है। लेकिन जब वो पूरी तरह से मेहनत करता है, लगा रहता है, तो वो बहुत अच्छा एक तितली बन करके निकलता है।
जीवन का यही लेसन है। कभी भी जीवन में मेहनत पड़े, मुश्किल पड़े, कठिन समय पड़े, टूटना मत, भागना मत, शॉर्टकट लाने की कोशिश मत करना। बड़े दिल से, बुद्धिमत्ता के साथ, उस डिवाइन ग्रेस के साथ लगे रहना। सफलता आपके साथ है, वो आपको निखार देगा। देखो, परिस्थितियों में कोई तो बिखर जाता है और कोई निखर जाता है। अगर हम पॉजिटिव एटीट्यूड रखेंगे, ज़रूर निखरेंगे और हमारा जीवन बहुत अच्छा होगा। धन्यवाद। ओम शांति।